नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों, कल BankNifty कितने मिनट में कितना अप ट्रेंड शो करेगा आपको नौ बज के पैंतालीस मिनट से पहले देखिएगा, मार्केट ओपन होने से पहले ही पता चल जाएगा। हमारे देखिएगा यहाँ पे चार्ट देखिएगा आएगा टेलीग्राम पे, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, मिस नहीं करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर लीजिए। तो कल के लिए देखिएगा केवल एक निगेटिव सिग्नल है, इसके अलावा देखिएगा एज सच कोई बड़ा निगेटिव सिग्नल नहीं है। मैं मल्टीपल आपको अपडेट्स दूंगा, मल्टीपल इंडिकेटर बताऊंगा जिसके थ्रू ये लग रहा है कि कल हम पॉजिटिव GAP UP ओपन होंगे और एक एक करके हम लोग डिस्कशन करेंगे। बट अगर ऐसे वीडियो अगर आपको और चाहिए तो लर्निंग के लिए देखिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा। हमारे एफ आई आईज पूरी तरीके से सेलिंग जोन में है नो डाउट, बट ये सिनेरियो ज़्यादा दिन तक नहीं है, विद इन वन वीक बहुत ही ज़्यादा, विद इन वन वीक के बीच में देखिएगा एक बाइंग देखने को मिलेगी आपको और वो टर्न अराउंड होगा मार्केट के लिए। टाइम टू टाइम पे डिप आते रहेंगे लेकिन टर्न अराउंड भी आपको मिलता रहेगा। इसके लिए बी रेडी रहिए। एक फरवरी को बजट है, उसके लिए भी रेडी रहिए, क्योंकि आपको पता है बजट का भी वेट देखिएगा बहुत सारे पर्टिकुलर एफ आई आईज़ और एफ पी आईज़ करते रहते हैं। जैसे कि मैंने टैक्स की इंफॉर्मेशन के बारे में बताया कि एफ, एफ आई आईज़ को क्या बेनिफिट होगा, एफ डी आई यानी कि इन्वेस्टमेंट किस तरीके से आएगा, वहाँ पे टैक्स बेनिफिट क्या होंगे, वो भी डिस्कशन देखिएगा बजट में होगा। तो वहाँ पे सिनेरियो चेंज होता हुआ आपको देखने को मिलेगा। बट अभी आपको जो पर्टिकुलर देखिएगा इन्फ्लेशन का डेटा है वहीं तक देखिएगा अनसर्टेनिटी रहेगी और बाकी सारी चीज़ें क्लियर होना शुरू हो जाएंगी। और कल के लिए सबसे पहली अपडेट क्या है, डो जोन्स ने देखिएगा फ्राइडे नाइट को एक बहुत बड़ा जंप लगाया था। जंप देखिएगा तब आया था जब हमारा बाजार क्लोज हो चुका था पूरी तरीके से। अगर आप देखेंगे तो मार्केट ने निगेटिव क्लोजिंग दी थी, ओवर सोल्ड मार्केट है हमारे पास, लगातार मल्टीपल थ्री डेज में देखिएगा डाउन ट्रेंड देखने को मिला था और वहीं पर फ्राइडे को क्लोजिंग हुई है। तो आपको पता है कि ओवर सोल्ड मार्केट को जस्ट एक इन्फॉर्मेशन की देरी रहती है जो उसे मिल चुकी है अमेरिका से। अमेरिका ने क्या कहा है कि जॉब का डेटा सफिशिएंटली देखिएगा ये शो कर रहा है कि वो इन्फ्लेशन को कूल ऑफ कर रहे हैं थ्रू द रेट हाइक. तो वो एक पर्टिकुलर जंप देखिएगा रिएक्शन के साथ आया है डो जोन्स में और सात सौ पॉइंट की तेजी देखने को मिली है फ्राइडे नाइट को। इसका असर अभी तक Nifty फिफ्टी में नहीं आया है। तो कल पहला पॉइंट होगा कि देखिएगा आपको, आ, market gap up positive open होता हुआ देखने को मिलेगा। सेकंड पॉइंट क्या है कि आपका Nifty आईटी परफॉर्म ही नहीं कर रहा था। Nifty आईटी में लगातार गिरावट थी। Nifty आईटी BankNifty से भी ज़्यादा गिर रहा है। Nifty IT second major supporter है, सेकंड मेजर वेटेज रखता है Nifty फिफ्टी में और आपको पता है ये परफॉर्म नहीं कर रहा है, लेकिन कल ये परफॉर्म करेगा क्योंकि टेक के स्टॉक्स ने फ्राइडे नाइट को बहुत बड़ा जंप लिया है ढाई परसेंट का। कितना? ढाई परसेंट का। और आपको पता है कि अगले हफ्ते टीसीएस, विप्रो, इन्फोसिस, HCL Tech, इनके नतीजे भी हैं। तो एक रिबाउंड तो तब तक बनता है जब तक रिजल्ट ना आ जाए, तो इसलिए IT sector में रिबाउंड देखने को मिलेगा, IT sector में पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। तो ये सेकंड सिग्नल हो जाएगा कि कल हम पॉजिटिव ओपन होंगे। अब मैं बात करता हूं थर्ड सिग्नल की। हमारा पर्टिकुलर देखिएगा डॉलर इंडेक्स, अगर आपने ध्यान दिया होगा तो लास्ट फ्राइडे को डॉलर इंडेक्स 105 के ऊपर आ चुका था और इसी कारण से देखिएगा पैनिक क्रिएट हुआ था, इसी कारण से BankNifty रुकने का नाम नहीं ले रहा था, इसी कारण से BankNifty में काफ़ी तेजी से गिरावट देखने को मिली थी। तो ये जो मल्टीपल रीजन थे डॉलर इंडेक्स की वजह से आए थे, डॉलर इंडेक्स की वजह से प्रेशर बना था, डॉलर इंडेक्स की वजह से देखिएगा डो जोन्स में भी प्रेशर था, डाउ फ्यूचर्स में भी प्रेशर था, लेकिन डॉलर इंडेक्स काफ़ी हद तक गिर गया है। यानी कि जो उसने रिबाउंड किया था वो जैसे कहते नहीं रिबाउंड करने के बाद स्लिप हो गए, तो रिबाउंड होने के बाद स्लिप हो चुका है। ये भी फ्राइडे नाइट को स्लिप हुआ है, इसका इम्पैक्ट अभी तक हमारे Nifty 50, Nifty बैंक पे नहीं देखते हुए मिला है, जो कि दोनों ओवरसोल्ड जोन में। तो ये आपका तीसरा बड़ा रीजन होगा कि कल मार्केट पॉजिटिव ओपन होगा और कल मार्केट आपको GAP UP ओपनिंग भी दे सकता है। तो देखिएगा तीसरा एक एक फैक्ट देखिएगा आपको इसलिए बताए जा रहे हैं ताकि आपको पता होना चाहिए कि कभी आप डिस्कस भी करो किसी से कि ऐसा क्यों होगा, तो आपको पहले से पता हो कि लाइक कैसे इस तरीके की सिचुएशन आएगी। दूसरी बात, अगर आपको मिनट में जानना है कि कितने मिनट में मार्केट अप जाएगा तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा हमारे TELEGRAM CHANNEL का, उसको मिस मत करिए, फ्री चैनल है। और तीसरा के बाद चौथा रीजन देखिएगा, हमारा 82,800 के पास था, 82,800 के पास देखिएगा चला जा चुका था, 82.800 के पास हमारा INR। तो पिछले हफ्ते नाइट में, फ्राइडे नाइट को बहुत ही अच्छा एप्रिसिएशन देखने को मिला है हमारी करेंसी में, और हमारी करेंसी में यह एप्रिसिएशन कैपिटल मार्केट में रिफ्लेक्ट होगा मंडे मॉर्निंग को, यानी कि कल। तो ये भी एक बड़ा रीजन है। इसके बाद अगर आप बात करेंगे तो बॉन्ड मार्केट देखिएगा फ्राइडे नाइट को काफ़ी तेजी से गिरे थे, और बॉन्ड मार्केट का गिरना बाजार के लिए अच्छा होता है, आपको पता है इक्विटी बाजार के लिए अच्छा होता है। और आप ये भी देख सकते हैं कि इक्विटी के साथ साथ इक्विटी के साथ साथ आप देखेंगे क्रिप्टो मार्केट के लिए भी बहुत अच्छी अपडेट है। और ये देखिएगा कैर्डानो में, इथेरियम में और देखिएगा सोलाना में, डोजे कॉइन में काफ़ी अच्छी तेजी देखने को मिल रही है। यानी कि क्रिप्टो करेंसी में पैसा ऑलरेडी आ रहा है, ये आज मार्केट खुला हुआ है और पॉजिटिव ट्रेजेक्टरी में है, तो इसका मतलब कल हम पॉजिटिव ओपन होंगे। ये मल्टीपल रीजन दे दिए। रिलायंस आपको कल ज़्यादा पैनिक नहीं करेगा क्योंकि आप देख रहे हैं कि क्रूड ऑयल और ब्रेंट ऑयल भी स्टेबल है, लाइक गिरावट हुई बट उसके बाद स्टेबल है। और आपको सबसे बड़ा रीजन देता हूं कि ये 12 बजे तक की सिचुएशन थी किसकी, निफ्टी फ्यूचर की 17,900 के बाद वहां से 200 पॉइंट की रिकवरी आई है।
फ्राइडे 12 बजे तक देखिएगा 200 पॉइंट डाउन थे और वहां से 200 पॉइंट की रिकवरी आई है, जो कि बड़ी बात है। तो इसलिए हमें भी ये कल देखने को मिल सकती है। कल का देखिएगा 18,000 रहेगा रेजिस्टेंस, नीचे की तरफ सपोर्ट रहेगा 17,760। और Nifty बैंक की अगर आप बात करेंगे तो Nifty बैंक में देखिएगा बयालीस छः सौ पचास पहला रेजिस्टेंस रहेगा, नीचे की तरफ बयालीस हज़ार आपका सपोर्ट रहेगा। बाकी की चीज़ें आपको टेलीग्राम पे बताई जाएंगी। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.